हलो दोस्तो नमस्कार आप देख रहे हमरा यूटूब चैनल चोपड़ा एजुकेसन और मैं हूँ हरसाई चोपड़ा दोस्तो MCC की काउंसलिंग के टाइम पर इस्टुडेंट ने जो सेक्रूटी अमाउंट डिपोजिट करवाया था उसके रीफंड की डेट MCC ने अनाउंस्ट कर दी है यह अमाउंट 15 अक्टोबर तक आपके उस अकाउंट में वापस आ जाएगा जिस अकाउंट से आपने डिपोजिट किया था इसके रिगार्डिंग MCC ने अपने वेबसाइट पर एक नोटिस डाला है तो आएए देखते हैं इसमें क्या लिखा है तो mcc.nick.in पर जैसे हम विजिट करते हैं न्यूज अबलिक इवेंट्स में रिफंड ओफ योजी काउंसलिंग 2019 यह सिप्टेमबर 27 की यह नोटिस है तो इसको जैसे हम क्लिक करके डाउनलोड करते हैं तो इसमें लिखाए आएंटेक चिजी.गेंBल 18 यह सिप्ते हैंज है तो मेंमे क्या देख टो याह द वेंकि प्रफिटेश दिशलिंग था इसे हैं आएंगफ डोन इसमे लिखाए बिछ्यूहराय सुऩ्टें आट्यूहरा था इस्ट ट बप्रफिटर फवेंट्नि़त ऱ चल्यूदूज हैunk RES case of any refund queries please contact finance mcc 2019 at livecarehil.com direct queries to mcc regarding refund oblique payment will not be entertained तो इसमें लिखा है कि आप इसमें आपने जो भी आपको कोई प्रोब्लम है तो आप इसमें यह जो mail id दे रखा है इस mail id पर mail कर सकते हैं आप इसमें direct refund or payment के regarding mcc को कोई call वगरा queries वगरा नहीं करेंगे queries के लिए इसमें mail दे रखा है इसके बाद में इसमें यह लिखा है कि 15 October तक आपके उसी account में यह complete हो जाएगा process आपके 15 October तक आपके account में यह amount वापस आ जाएगा तो दोस्तों यह clear हो चुका है और इसमें आप 15 October तक आपके account में आ जाएगा मैंने पहले एक मैंने पहले ही वीडियो में यह student को बता दिया था कि 15 October तक आपका amount वापस आ जाएगा क्योंकि हमारे channel पर जो सूचना दी जाती है वो बिलकुल accurate दी जाती है तो यह हमने आलरड़े ही student को बता दिया था पहले ही तो दोस्तों यह जानकारी थी कि MCC का refund कब आएगा क्या इसने MCC नहीं जो date है वो declare की है उसके बारे में आप हमारे channel पे नए हैं तो channel को subscribe करके bell icon प्रेस कर दें वीडियो को like वा ज्यादा ज्यादा शेयर करें क्योंकि इस परकार के information हम student को advance में ही दे देते हैं तो मिलते हैं नई जानकारी के साथ में नए वीडियो में तब तक लेते हैं आपसे विदा जैहिंद